हेलो दोस्तों, Backbencher bkay आप लोगों का तहे दिल से स्वागत करता है। पिछली वीडियो में आप लोगों ने जो सपोर्ट किया उसका मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ। जिन लोगों ने पिछली वीडियो नहीं देखी है वो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं। Bharat Ratna के ऊपर, करंट अफेयर के ऊपर topic था। आज का जो हम, अ, topic लेने वाले हैं वो एडवांस मैथ का Geometry चैप्टर है। Geometry एक ऐसा चैप्टर है जिसको कई लोग तो पढ़ना नहीं चाहते हैं। क्यों नहीं पढ़ना चाहते? क्योंकि उनको समझ में नहीं आता। मगर आप लोगों को मैं ये बात बता दूं कि Geometry बहुत ही आसान चैप्टर है। क्यों आसान है, इसका मैं दो लॉजिक आपको बताता हूँ। पहला लॉजिक क्या है कि एक वो स्टूडेंट्स होते हैं जो कि कॉन्सेप्ट को बहुत ही अच्छे से देखते हैं, पढ़ते हैं, उसे समझते हैं कॉन्सेप्ट को, और एक वो लोग होते हैं जो कि क्वेश्चंस उठाते हैं, फॉर्मूला सामने होता है, अब बनाना स्टार्ट कर देते हैं। जो क्वेश्चन उठाते हैं उनसे कभी भी Geometry समझ में नहीं आने वाला उनका, और जो कॉन्सेप्ट को लोग को लेके चलते हैं उनके लिए Geometry बहुत ही आसान है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि Geometry में मेनली एक फिगर होता है, फिगर आकृति होती है। आकृति के ऊपर ही आपको क्वेश्चन बनाना पड़ेगा। आ-, आकृति बनाने के लिए आपको कॉन्सेप्ट आना ज़रूरी है। हर वर्ड का उसका मतलब होता है। Geometry के क्वेश्चन में हर वर्ड का मतलब होता है, वो सभी आप लोगों को समझना ज़रूरी है। इसीलिए मैं Geometry लेके आ रहा हूँ जो कि कई लोगों को नहीं समझ में आता, ताकि उन लोगों को भी समझ में आ जाए अगर वो ये वीडियो देखेंगे तो। Geometry बहुत ही लेंदी चैप्टर है। इस, इस Geometry में कई सारे टॉपिक्स आएंगे, मगर हम एक topic के ऊपर कम से कम तो दो या तीन वीडियो कंफर्म है कि लेके ही आऊँगा। ऐसा क्यों? क्योंकि कॉन्सेप्ट अलग समझना ज़रूरी है, तभी उसका क्वेश्चन, क्वेश्चन बनेगा। जो क्वेश्चन लेके आऊँगा हमेशा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन रहेगा। तो दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं Geometry का पहले topic का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट, जो कि है Lines and angles, और हिंदी में इसे बोला जाता है रेखा एवं कोण। मेरी राइटिंग पे मत जाइएगा, राइटिंग बहुत ही ख़राब है, मुझे भी पता है, राइटिंग को नहीं सुधार सकता मैं, सॉरी। तो Lines and angles में जो पहला हमारा Point आता है वो है Point, मतलब बिंदु। बिंदु क्या करता है, Point क्या होता है? तो Point होता है जैसे कि हम ये डॉट हो गया, इसी को हम Point बोलते हैं। इसे डिनोट किससे करते हैं? तो कैपिटल लेटर्स में करते हैं, बड़ी ए बी सी डी में करते हैं। जैसे इस Point को ले लेते हैं बड़ी ए, इस Point को सी मान लेते हैं। और इसको हम लिखते कैसे हैं? तो इसको हम लिखेंगे Point ए, हिंदी में लिखेंगे Point बिंदु सी।
तो Point क्या होता है? Point वह आकृति होती है Geometry की Geometry की। Point वह आकृति होती है जिसकी ना तो कोई चौड़ाई हो, ना कोई लंबाई हो और ना ही कोई ऊंचाई हो। ऊंचाई को ही हम मोटाई भी कहते हैं। इसे हम कहते हैं बिंदु या फिर Point कहते हैं। हम दूसरे लफ्ज़ों में हम ये कह सकते हैं कि Point जो होता है वह सर्कल, वृत्त को वह छोटा सा छोटा रूप होता है जिसका ना तो कोई रेडियस होता है और ना ही कोई क्षेत्रफल होता है, उसे हम Point कहते हैं। तो एक Point के ऊपर एक ये भी क्वेश्चन बनता है कि आयाम, कि Point का आयाम कितना होता है। कई लोगों को तो यही नहीं पता होगा कि आयाम क्या होता है, हिंदी में नहीं पता होगा, इंग्लिश में इसका होता है डायमेंशन। डायमेंशन, आयाम को हम कहते हैं डायमेंशन। तो Point का जो आयाम होता है, डायमेंशन होता है, वो होता है शून्य, मतलब ज़ीरो। इसका आयाम होता है ज़ीरो। अब Point के बाद हम लेते हैं Line के बारे में। Line हिंदी में इसे बोला जाता है रेखा। Line क्या होता है? तो अगर हम पॉइंट्स, कई सारे पॉइंट्स को लें एक साथ, तो वो बन जाता है हमारा Line बन जाता है। इसे हम ए मान लेते हैं, इसे हम बी मान लेते हैं। इस एरो का क्या मतलब हुआ? इस, इसका निशान के, तीर का निशान का मतलब क्या हुआ कि इसे हम अनंत बिंदु तक, इसका कोई फिक्स बिंदु नहीं है। इस एरो का मतलब यही होता है कि इसका कोई फिक्स नहीं है, इसको हम इधर जितना मर्जी बढ़ा सकते हैं और इधर भी बढ़ा सकते हैं, अनंत, अनंत तक बढ़ा सकते हैं, जितना मर्जी Point इसमें जोड़ के आगे बढ़ा सकते हैं। इसी को हम बोलते हैं Line. और Line को हम लिखते कैसे हैं? तो Line को हम लिखते हैं जैसे ए बी, दोनों तरफ से तीर का निशान। ये हो गया Line को लिखने का तरीका। और जो Line होता है, अगर हम कोई पूछे कि Line का डायमेंशन क्या होता है, आयाम क्या होता है, तो जो Line का आयाम होता है वह होता है वन, मतलब कि एक। जो डायमेंशन इसका होता है वो होता है एक। तो एक क्यों होता है? क्योंकि ये अगर एक्स एक्सिस पे जा रहा है तो सिर्फ एक्स एक्सिस पे ही जाएगा, चाहे उधर जाए चाहे इधर जाए, मतलब कि ये दोनों तरफ जाएगा पर बस एक स्ट्रेट Line में जाएगा। यही हो गया Line का आयाम कि एक है, इसका Line का आयाम एक होता है। और अगर हम इस Line को, इसी Line को हम एक तरह दोनों तरफ से दोनों एरो हटा दें और एक फिक्स बिंदु ले लें, मान लीजिए ये ए है और ये बी है, एक फिक्स बिंदु ले लें दोनों दोनों तरफ से, इसका अंत डिसाइड हम कर देते हैं कि फिक्स है। दो Point के बीच का जो भी डिस्टेंस होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं line segment. उसे हम line segment कहते हैं। हिंदी में इसको क्या कहते हैं, इसे हिंदी में कहा जाता है रेखा खंड। इसे हम रेखा खंड कहते हैं हिंदी में। तो रेखा खंड जो कि दो बिंदुओं के बीच का जो दूरी होता है उसे हम रेखा खंड कहते हैं। या हम कह सकते हैं कि कोई भी Line है, Line पे अगर हम दो फिक्स Point कर दें तो उसी को हम line segment कहते हैं, रेखा खंड कहते हैं। इसे हम लिखते कैसे हैं, तो ए बी है, इसको हम नॉर्मली ए बी ऐसे ही लिखते हैं। इसके ऊपर ना कोई एरो होता है ना कुछ होता है, हम इसे डायरेक्ट ए बी के रूप में हम लिख सकते हैं। line segment के बाद हमारा आता है वो है रे। रे को हिंदी में बोला जाता है किरण। किरण क्या होता है, मान लीजिए कि ये एक Line है, अगर आपको कोई बोले कि Line को ड्रॉ करना, तो Line को हमेशा दो तीर से ड्रॉ करना है, ये हमेशा आप याद रखिएगा। अगर आप दो फिक्स Point के बीच में ड्रॉ करते हैं तो वो रेखा खंड हो जाता है, line segment हो जाता है, और इसे हम रे कहते हैं। रे किसे कहते हैं, तो हम एक तीर के निशान को हटा देते हैं, एक अनंत बिंदु को हटा देते हैं, यहाँ पे एक फिक्स Point रख देते हैं और एक तरफ अनंत अनंत ही रहेगा, इसे हम बोलते हैं रे। मान लीजिए ये ए है और ये बी है, तो रे को लिखने का तरीका क्या होता है कि ए बी ऊपर से एक तरफ तीर का निशान डाल देते हैं, इसे हम कहते हैं रे। अब रे के बाद हम लोग देखते हैं पैरेलल लाइंस के बारे में कि पैरेलल Line क्या होता है। इसे हिंदी में बोला जाता है समानांतर रेखा। पैरेलल लाइंस क्या होता है, तो जो दो लाइंस होता है, दो हो तीन हो जितना मर्जी हो, उन सबको हम पैरेलल लाइंस तब बोलते हैं जब वो सभी के सही एक दूसरे से समान दूरी पर हों। कभी भी इन दोनों का Point, जो इन दोनों का जो Line को आपको पता है कि जितना मर्जी आगे बढ़ा सकते हैं, इसको हम जितना मर्जी आगे बढ़ा बढ़ाएंगे और इससे भी हम बढ़ाएंगे तो कभी भी एक जगह पे इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, दोनों तरफ से कहीं भी नहीं इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। इंटरसेक्ट मतलब कि दोनों एक, एक दूसरे को काटेंगे नहीं। और जो पैरेलल लाइंस होता है वो यहाँ से कहीं से भी अगर हम एक सीधी रेखा खींचते हैं तो वो हमेशा 90 डिग्री का Angle क्रिएट करता है, और ये सबसे छोटी दूरी होती है, दो लाइंस के बीच की सबसे छोटी दूरी होती है जो 90 डिग्री होती है। 90 डिग्री की दूरी होती है वो सबसे छोटी दूरी होती है, और ये सब जगह बराबर होगा। पैरेलल लाइंस को लिखते कैसे हैं, तो मान लीजिए इसको हम एल वन दे देते हैं, इसको एल टू और ये एल थ्री हो गया।
ये आपस में सब बराबर हो, बराबर मतलब कि पैरेलल है, तो आपस में सभी पैरेलल लाइंस हैं। तो इसे हम लिखेंगे कि L one parallel to L two parallel to L three, ऐसे हम इसे लिखते हैं पैरेलल लाइंस को, समानांतर रेखा को। अब हम पैरेलल लाइंस के बाद कुछ और लाइंस के बारे में देखते हैं। जैसे कि अगर कोई Line है, उसे कोई भी Line काट रही है, मान लीजिए एल वन है, ये एल टू है, इसे कोई भी Line एल वन को कोई कोई Line एल टू काट रही है, तो इस Line इन इन लाइंस को हम कहते हैं इंटरसेक्टिंग लाइंस, इंटरसेक्टिंग लाइंस। अब इसी तरह से अगर हम दो या दो से अधिक लाइंस ले लें और उसको एक सिंगल Line काट रही है, तो इसे हम कहते हैं ट्रांसवर्सल, ट्रांसवर्सल लाइंस। अब मान लीजिए कि कई सारी लाइंस एक सिंगल Point पे काट रही हैं एक दूसरे को, एक सिंगल Point पे कई सारी लाइंस आके काट रही हैं, तो उसे हम कहते हैं, इन सबको हम कहते हैं कॉन्करेंट लाइंस, कॉन्करेंट लाइंस। अब हम देखते हैं कि परपेंडिकुलर Line किसे कहते हैं। ये हो गया परपेंडिकुलर Line. जब कोई Line दूसरे Line को एकदम सीधी काटे, सीधी मतलब कि 90 डिग्री पे काटे, तो इसका कोई भी एक Line का दूसरे Line पे कोई झुकाव इस तरफ या इस तरफ ना हो, एकदम सीधी खड़ी हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं परपेंडिकुलर Line. इसे हम कहते हैं परपेंडिकुलर लाइंस, इसे हम कहते हैं परपेंडिकुलर लाइंस। मान लीजिए ये एल वन है, ये एल टू है, तो इसे हम लिखेंगे कैसे, जैसे कि इसे हम लिखेंगे L one is perpendicular, sorry L two, L two is perpendicular to L one, L two is perpendicular to L one. हम इस तरह से लिखते हैं पैरेलल Line, परपेंडिकुलर लाइंस को। इसके बाद में हम देखते हैं कि कोलिनियर पॉइंट्स क्या होता है। जब एक Line है, एक Line पर ए बी सी, मान लीजिए एक Line है, एक Line पे तीन बिंदु हो गए, तो इसी को हम, इन्हीं को हम कहते हैं ए बी सी को हम क्या कहेंगे, कोलिनियर पॉइंट्स कहेंगे। क्यों? क्योंकि एक सीधी रेखा पर तीन बिंदु है, इसीलिए इसको हम कोलिनियर पॉइंट्स कहते हैं। और एक Line है, एक Line पे मैक्सिमम हम कितने जी इन्फिनिटी, इन्फिनिटी अनंत हम पॉइंट्स बना सकते हैं एक लाइंस पर, जितना भी मर्जी हो उतना हम पॉइंट्स बना सकते हैं, अनगिनत होगा ये। और एक और चीज़ होता है कि एक Point से हम अनंत लाइंस बना सकते हैं। ये एक Point है, इस Point से हम कई सारे लाइंस बना सकते हैं।
तक हम लोगों ने लाइंस का पूरा कॉन्सेप्ट देख लिया। एक बार फिर से थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, रिकॉल कर लेते हैं कि पहले होता है कि Point, Point क्या होता है, तो Point ए हो गया, Point बी हो गया, इस बारे में हम लोगों ने देखा था। उसके बाद में हम लोगों ने देखा कि Line क्या होता है, जिसमें दो तीर के निशान होते हैं। उसके बाद में हम लोगों ने देखा कि line segment क्या होता है, जब दो बिंदुओं के बीच में एक दूरी होती है वो line segment कहलाती है। उसके बाद में हम लोगों ने देखा कि ray क्या होता है, जिसमें एक तीर का निशान हो और एक फिक्स Point हो। उसके बाद में हम लोगों ने देखा कि पैरेलल लाइंस क्या होती हैं। ये पैरेलल लाइंस हो गया जो कभी भी एक दूसरे को आगे जाके नहीं काटने वाली, ना आगे जाके काटने वाली ना पीछे आके काटने वाली है। और उसके बाद में हम लोगों ने देखा कि परपेंडिकुलर Line क्या होता है, इंटरसेक्टिंग Line क्या होता है और ट्रांसवर्सल लाइंस क्या होता है। और हम लोगों ने देखा कि कॉन्करेंट Line क्या होता है, जब एक ही बिंदु एक ही बिंदु पर कई सारी लाइंस काट रहे काट रही हों। और उसके बाद में हम लोग देखा कि कोलिनियर पॉइंट्स क्या होता है। हम लोगों ने इन लोगों का डायमेंशन भी पढ़ लिया। जो बिंदु होता है, बिंदु का डायमेंशन जीरो होता है और जो जितनी लाइंस होती हैं उन लोगों का डायमेंशन एक होता है, क्योंकि एक सीधी होती है। अब अब हम देखते हैं कि Angle क्या होता है। Angle क्या होता है, जिसे हम हिंदी में कहते हैं कोण। मैं किसी भी चीज़ का परिभाषा आप लोगों को नहीं बताने वाला हूँ, किताबों में आपको बहुत मिल जाएगी। आपको ये बताने वाला हूँ कि ये होता क्या है, कैसे होता है। तो कॉन्सेप्ट सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि अब हम बात करते हैं कि angles के बारे में। Angles क्या होता है, जब दो लाइंस एक दूसरे को काटती है तो उस पर जो कोण बनता है, कोण आकृति बनती है, उन दोनों दो लाइंस को काटने से जो आकृति बनती है उसी हम कहते हैं कोण। मान लीजिए हम थीटा कोण मान लेते हैं। अब देखिए, अब इधर को हम मिटा देते हैं तो ये एक फिक्स Point बन गया और ये एक तीर बन गया। इसे हम क्या कहते हैं, ray कहते हैं। हम ये भी कह सकते हैं जब दो ray एक दूसरे को काटती है तो जो आकृति बनती है उसी को हम कोण कहते हैं। जिस, जिस Angle पे वो झुकती है, जो बीच का होता है, वो Angle हमें मिलता है कि किस Angle पे वो काट रही है एक दूसरे को। या हम ऐसे कहते हैं कि जब दो लाइंस, ये Line हो गया, ये Line हो गया, ये एक दूसरे को मान लीजिए यहाँ पे काट रही है, यहाँ पे एक आकृति बन रही है, तो ये, ये भी हो गया, कोण हो गया। कि Angle को डिनोट कैसे करते हैं, मान लीजिए इसको हम ए लेते हैं, इसे ओ लेते हैं और इसे बी लेते हैं, तो हम क्या लिखेंगे, Angle को हम लिखते हैं हमेशा डिनोट करते हैं, Angle ये होता है, इसका निशान ये होता है, इसका मतलब Angle होता है। तो Angle हम इस Angle के बारे में बात करें, Angle थीटा के बारे में बात करने वाले हैं, तो इसको हम कहते हैं कि angle A O B equal to theta degree. Angle हमेशा डिग्री में होता है, रेडियन में भी होता है, यहाँ पे मेनली हम डिग्री में लेते हैं। तो angle A O B theta degree, angle का निशान ये होता है। अब हम types of angles देखने वाले हैं।
On according to according to measurement मतलब कि डिग्री के अकॉर्डिंग कितने टाइप्स के angles होते हैं, कोण होते हैं, वो देखने वाले हैं। तो उसमें जो पहले नंबर पे आता है वो होता है हमारा न्यून कोण। न्यून कोण जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं Acute angle. Acute angle. तो Acute angle क्या होता है? वह Angle, वह Angle जो जीरो डिग्री से, जो डी जीरो डिग्री से अधिक हो मगर 90 डिग्री से कम हो, 90 डिग्री से कम हो। ये 90 डिग्री है, सीधी 90 डिग्री है और ये जीरो डिग्री है। जीरो से अधिक और 90 से कम, इसे हम कहते हैं Acute angle, मतलब कि न्यून कोण। और दूसरे नंबर पे हमारा आता है right angle, R I G H T, right angle. तो ये right angle क्या होता है भाई? Right angle क्या होता है कि जो Angle 90 डिग्री है, 90 डिग्री को ही हम right angle कहते हैं। Right angle ही परपेंडिकुलर लाइंस होते हैं, जो परपेंडिकुलर लाइंस जो बनती है उसमें ही right angle बनता है। अब वो तीसरे नंबर पे हमारा आता है वो है obtuse angle. Obtuse angle जिसे हम हिंदी में कहते हैं अधिक कोण। हम right angle को कहते हैं हिंदी में समकोण, समकोण, और obtuse angle को कहते हैं अधिक कोण। तो अधिक कोण क्या होता है? जिसका मेजरमेंट, जिसका माप 90 डिग्री से अधिक हो मगर 180 डिग्री से, ये हो गया 90 डिग्री, 90 डिग्री से अधिक हो मगर 180 डिग्री से कम हो, उसे हम कहते हैं, मान लीजिए ये है, ये जो हमारे पास थीटा है, ये थीटा है, ये हमारे पास है obtuse angle, obtuse angle मतलब कि अधिक कोण है। मेजरमेंट के अकॉर्डिंग जो हमारा अगला Angle आता है वो है straight angle. Straight angle, ये हमारे चौथे नंबर का Angle हो गया straight angle. Straight angle क्या होता है? जो Angle 180 डिग्री है, जो Angle 180 डिग्री है उसी को हम straight angle कहते हैं। Straight angle का हिंदी होता है ऋजु कोण, इसे हम ऋजु कोण कहते हैं। जो फिफ्थ नंबर पे आता है वो हमारा होता है reflex angle. Reflex angle, तो reflex angle क्या होता है? Reflex angle होता है पुनर्युक्त कोण। Reflex angle को हम कहते हैं पुनर्युक्त कोण। क्या कहते हैं इसको? पुनर्युक्त, कोण। तो ये क्या होता है कि अगर कोई Angle है जो कि 180 डिग्री से ज़्यादा है मगर 360 डिग्री से कम है, मान लीजिए ये है, इसे हम मान लेते हैं कि ये, अ, 200 डिग्री का है, 200 डिग्री का कोण है, ये है जो 200 डिग्री का कोण है, तो ये 180 से तो अधिक है मगर 360 से कम है, इसलिए ये हो गया हमारा पुनर्युक्त कोण यानी reflex angle हो गया। और छठे नंबर पे जो हमारा आता है वो होता है complete angle. Complete angle. तो complete angle क्या होता है? तो जो complete angle होता है उसका जो इंग्लिश होता है वो होता है संपूर्ण कोण। संपूर्ण कोण। जो Angle 360 डिग्री का होता है उसे हम कहते हैं संपूर्ण कोण या फिर complete angle. हमारा types of angle on the measurement, जो छह टाइप के Angle होते हैं उन, उसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया। अब हम देखते हैं कि complementary angle कौन से होते हैं। Complementary angle, angle लिखता नहीं, ऐसे निशान दे देता हूँ, इसका मतलब Angle होता है। Complementary angle जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, हिंदी में कहते हैं पूरक कोण। तो ये पूरक कोण क्या होता है भाई? तो पूरक कोण क्या होता है कि जब दो angles का योग 90 डिग्री होता है तो उसी, उसी को हम पूरक कोण कहते हैं या फिर complementary angle कहते हैं। जैसे कि ये Angle 1 है और ये Angle 2 है, ये Angle 1 है, ये Angle 2 है, तो इन दोनों का योग हम ऐसे लिखते हैं कि Angle 1 plus Angle 2 90 डिग्री, तो ये हो गया हमारा पूरक कोण। अब हमारा स-, अगला आता है वो है supplementary angle. Supplementary angle जिसे हम हिंदी में कहते हैं संपूरक कोण। तो संपूरक कोण क्या होता है? संपूरक कोण वह कोण होता है, वह दो कोण होते हैं जिनका योग 180 डिग्री हो, उसे हम कहते हैं संपूरक कोण, supplementary angles. जैसे कि ये है Angle 1 और ये Angle 2 है, तो Angle 1 एंड Angle 2 दोनों का योग होता है 180 डिग्री, ये 0 डिग्री, ये 180 डिग्री, दोनों का योग अगर हम दोनों को जोड़ दें तो ये पूरा का पूरा 180 हो जाता है। यहाँ पर इन दोनों का अगर हम जोड़ दें तो ये 90 डिग्री हो जाता है। अब जो हमारा तीसरे नंबर पे आता है उसे हम कहते हैं adjacent angles. Adjacent angles कहते हैं। Adjacent angles को हिंदी में क्या कहा जाता है? हिंदी में इसे कहते हैं आसन्न कोण।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्या होता है कि कोई भी दो Angle, कोई भी दो Angle जिसका एक Line दोनों Angle का कॉमन हो, नहीं समझे? इसका मतलब ये हुआ, हमें ये पता है कि कोई भी अगर Angle है तो हमेशा दो लाइन्स से मिलकर बनता है। दो लाइन्स हो गया, दो रेखा खंड हो गया, दो रेज हो गया, किरणें हो गया, दो Line मेनली Line मान के चलते हैं कि कोई भी जो Angle होता है वो दो लाइंस को लेकर बनता है। दो लाइंस जब एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती है तब Angle बनता है। और यही अगर दो Angle, इसको थीटा वन लेते हैं, इसको थीटा टू लेते हैं, अगर दो Angle का जो एक Line है वो कॉमन है, कॉमन मतलब उभयनिष्ठ है, मतलब कि एक Angle का जो भुजा है, एक भुजा, तो दूसरे Angle का जो एक भुजा है वो दोनों बराबर है, कॉमन है, उभयनिष्ठ है, तो इसे हम कहते हैं आसन्न कोण। इसको हम कहेंगे कि angle one and angle two are adjacent angle, adjacent angle. ये हो गया angles में। अगर हम इस तरह का हमारे पास एक फिगर है, हमारे पास इस तरह का एक फिगर है, अब इसमें एक ये Angle है और एक ये Angle है, मान लीजिए स्क्वायर है, ये 90 डिग्री है और ये भी 90 डिग्री है। तो इसमें क्या है कि जो ये Angle है, ये Angle का एक भुजा और इस Angle का एक भुजा दोनों के दोनों एक ही है, कॉमन है, उभयनिष्ठ है। तो इसीलिए अगर हम इसे हम कहते हैं ए बी सी डी, अगर हम ऐसे लिखते हैं तो इसे हम कहेंगे कि angle A B C and angle B A D are adjacent angle, adjacent, adjacent angles, इसे हम कहेंगे adjacent angles, मतलब कि आसन्न कोण कहेंगे। अब चौथे नंबर पे बात करते हैं लीनियर पेयर angles की, जिसे हम हिंदी में कहते हैं रैखिक युग्म कोण। ये क्या होता है, जो supplementary angle होता है ना, जो, जो, जो दो Angle को जोड़ के 180 डिग्री बनता है, वो भी लीनियर पेयर Angle ही होता है। कैसे होता है, इसका जो परिभाषा है वो ये है कि वह दो Angle, वह दो Angle जिसका एक साइड दूसरे साइड के अपोजिट हो। मान लीजिए Angle वन है, ये Angle टू है, तो जो इसका एक साइड है, एक साइड, ये साइड इसके बिल्कुल विपरीत दिशा में है, अपोजिट है, तो इसीलिए लीनियर पेयर angles हो गया। और लीनियर पेयर angles में हमेशा जो दो कोण होते हैं उनका योग 180 डिग्री होता है।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमें पता है कि लीनियर पेयर angles कब हो सकती है, जब एक, एक साइड दूसरे के एकदम अपोजिट हो, अपोजिट हो तो सीधी होगी, और सीधी होगी तो 180 डिग्री का कोण बनाएगी, तो दोनों को जोड़ के 180 डिग्री ही आएगा। अब हम आते हैं vertically, vertically opposite, opposite angle पे। वर्टिकली अपोजिट angle क्या होता है, या फिर हम इसे हिंदी में कहते हैं शीर्षाभिमुख। स्पेलिंग गलत हो सकता है, सॉरी, माफ़ कीजिएगा। शीर्षाभिमुख कोण। तो शीर्षाभिमुख कोण क्या होता है? जैसे कि ये L1 है और ये L2 है, दो लाइंस हैं, दो लाइंस एक दूसरे को काट रही है, तो यहाँ पर कोई Angle बना, मान लीजिए Angle 1 है, ये Angle 2 है, ये Angle 3 है और ये Angle 4 है, इस टाइप से बना। तो हम इसको हम मान लेते हैं कि Angle 1 है, उसको हम मानते हैं कि थीटा डिग्री है, तो Angle 1 प्लस Angle 4 क्या बन जाएगा, ये 180 डिग्री बन जाएगा। 180 डिग्री बनेगा ना, क्योंकि यह एक इस, इसका एक स्ट्रेट Line है, straight angle कितना होता है, 180 डिग्री होता है। दो Angle को जोड़ के एक straight angle 180 डिग्री होता है। तो Angle 1 और Angle 4 180 डिग्री हुआ। Angle 1 की जगह पे लिख देंगे थीटा, तो theta plus angle 4 equal to 180 degree, और Angle 4 हमारे पास कितना आया, तो वो आ गया हमारा 180 डिग्री माइनस थीटा डिग्री। तो ये हो गया Angle 1 हमारा हो गया थीटा डिग्री और Angle 4 हमारा हो गया 180 माइनस थीटा डिग्री, इतना हो गया। अब हम इसको भूल जाते हैं और इस Line को ले लेते हैं, Angle 3 को और Angle 4 को। तो जो हमारा Angle 3 हुआ अब प्लस Angle 4 हुआ, इनका जोड़ भी 180 डिग्री होगा, क्योंकि ये भी एक सौ एक स्ट्रेट Line पे है, एक स्ट्रेट Line पे है, तो जिसकी वजह से Angle 3 की वैल्यू कितनी है, Angle 3 की वैल्यू कुछ भी नहीं है, Angle 3 की वैल्यू Angle 3 लिख लेते हैं, पता करना है, प्लस Angle 4 की वैल्यू कितनी है, वो है 180 minus theta degree equal to 180 degree. अब यहाँ से 180 कट गया, ये कट गया, तो यहाँ पे कितना आया, Angle 3 इक्वल टू थीटा डिग्री आ गया, तो मतलब कि इसका मान भी थीटा डिग्री है। और इसी तरह से Angle 2 और Angle 3 का करेंगे तो Angle 2 की वैल्यू आ जाएगी 180 माइनस थीटा डिग्री। इससे हमें क्या पता चला कि जब दो Line एक दूसरे को काट रही है तो अपोजिट साइड का होता है, अपोजिट विपरीत साइड वाला, उसे या हम कह सकते हैं कि जो एक Line है, एक Angle का दो Line होता है, दो Line से एक Angle बनता है, और एक Line का हम विपरीत दिशा में ले जाएं और दूसरी Line का भी विपरीत दिशा में ले जाएं, तो उस, उस दौरान जो Angle बनता है वो एक दूसरे के बराबर होते हैं। जैसे कि Angle 1, इसे हम क्या कहेंगे कि Angle 1 equal to Angle 3 and Angle 2 equal to Angle 4। इसका हम रीज़न क्या देखेंगे कि वी ओ ए मतलब वर्टिकली अपोजिट Angle है ये। होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे भी कई सारे angles हमें पढ़ने हैं, पर उन लोगों को हम एक ही फिगर में देख लेते हैं, एक ही आकृति में देख लेते हैं कि वो कौन-कौन से angles हैं। ज-, जैसे कि हम दो पैरेलल लाइंस ड्रॉ करते हैं, एक ये हो गया पैरेलल Line और एक ये हो गया, ये दोनों हम पैरेलल Line मान लेते हैं। इसको एल वन मानते हैं, इसको एल टू मानते हैं, और इन दो लाइंस को एक तीसरा Line जो कि एल थ्री है वो काट रही है। और इसके ऊपर आप देखते हैं कि कौन-कौन से angles बनते हैं। इसको मान लेते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8। अब देखिए कि Angle 1 और Angle 3 आपस में बराबर है। क्यों बराबर है अभी बताया हूँ, वर्टिकली अपोजिट Angle है। और Angle 2 Angle 4 ये भी दोनों बराबर है, ये भी वर्टिकली अपोजिट Angle है। Angle 5 एंड Angle 7 बराबर है, Angle 6 एंड Angle 8 ये भी बराबर है। अब आता है अगला, अगला बात कि ऑल्टरनेट इंटीरियर Angle क्या होता है। जब जेड बनता है ना, तो जो ये Angle और ये Angle, चाहे सीधा जेड बने चाहे उल्टा जेड बने, बशर्ते कि दोनों लाइंस पैरेलल होनी चाहिए, दोनों पैरेलल लाइंस होनी चाहिए। पैरेलल का चिन्ह होता है ये वाला, ये होता है पैरेलल लाइंस का चिन्ह, चिन्ह मतलब निशान। ये अगर कोई भी Line पर ऐसे ऐसे हो गया तो मतलब कि दोनों पैरेलल लाइंस हैं। अब पैरेलल लाइंस में ये जेड बना तो मतलब कि Angle 3 equal to Angle 5 और Angle 4 equal to Angle 6। कैसे होगा ये? तो ये हो जाएगा हमारा ऑल्टरनेट इंटीरियर Angle. ये हो गया हमारा ऑल्टरनेट इंटीरियर Angle. अब आता है कि जैसे कि Angle 2 है और ये Angle 6 है, ये दोनों भी आपस में बराबर होगा। Angle 2 equal to Angle 6 and Angle 1 equal to Angle 5 and Angle 3 equal to Angle 7 and Angle 8 equal to Angle 4। ये क्यों होता है? तो इसका जो रीज़न होता है वो होता है कॉरस्पॉन्डिंग, कॉरस्पॉन्डिंग कॉरस्पॉन्डिंग angles होते हैं ये, इसलिए ये बराबर होते हैं, ये कॉरस्पॉन्डिंग angles होते हैं। यहाँ तक हम लोगों ने कॉन्सेप्ट सीखा। जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो आएगा हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के ऊपर, angles, lines and angles topic के ऊपर ही आएगा, जो कि सिर्फ प्रीवियस ईयर होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा। और कॉन्सेप्ट यहाँ तक हम लोग ने समझ लिया। और जब अगला अगला जो वीडियो आप लोग देखोगे प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन वाला होगा, उसमें कंप्लीट कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा।